आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gm study में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class 10th English grammar. ये ऐसा टॉपिक है इंग्लिश के सब्जेक्ट में कि अगर इस टॉपिक को अगर आप कवर कर लेते हो, सिंपली आप लोग इंग्लिश वाला सब्जेक्ट में आसानी से पास कर जाओगे सारे स्टूडेंट। जिनको भी डर है कि इंग्लिश में हम फेल हो जाएंगे, तो मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको मैं इंग्लिश में फेल नहीं होने दूंगा। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि English Grammar का एक ऐसा पोर्शन है जिसमें सारे स्टूडेंट सही क्वेश्चन करके आते हैं, कभी भी क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं करते हैं। क्योंकि इस English Grammar में आपका क्या होता है, ये 20 से 30 नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो अगर मान के चलिए सब्जेक्टिव में ये अगर 20 से 15 नंबर का क्वेश्चन अगर रहे ग्रामर का, और ऑब्जेक्टिव में भी अगर 20 से 15 नंबर का क्वेश्चन अगर रहेगा, तो मतलब आपका 100 में 30 मार्क्स इधर ही आ गया, बाकी आप 10-20 नंबर आप पैसेज में ले आओगे। तो कहने का मतलब है अगर ग्रामर अच्छे से पढ़ लेते हो 100% आपके एग्जाम में इंग्लिश सब्जेक्ट में 50 से 60 नंबर 70 नंबर अच्छे से आ जाएंगे, लेकिन आपको ग्रामर डिटेल से और अच्छे से पढ़ना होगा तभी। तो चलिए हम लोग जानेंगे कि ग्रामर का कौन सा कौन सा पोर्शन होता है जिसे हम अपने चैनल के माध्यम से पूरा कंप्लीट करेंगे ग्रामर के सिलेबस को। सबसे पहला जो होता है टेंस, या फिर इसको बोल सकते हो सीक्वेंस ऑफ द टेंस। इसके बाद आते हैं दूसरा टॉपिक, तो दूसरा टॉपिक आपका होता है मॉडल्स। उसके बाद आते हैं तीसरा टॉपिक, तीसरा टॉपिक है नॉन फाइनाइट्स। इसके बाद आते हैं चौथा टॉपिक क्लाउज। उसके बाद पांचवा जो टॉपिक है वो है आपका सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, या फिर इसको बोल सकते हैं सब्जेक्ट वर्ब कॉनकॉर्ड। उसके बाद आगे जो टॉपिक है वो है आपका सेंटेंस कनेक्टर। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक वो है आपका ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक आपका जो भी English Grammar में है वो सारा इस चैनल के माध्यम से कवर होगा, इसकी चिंता नहीं करनी है। एक और टॉपिक छूट गया है जिसे हम लोग बोलते हैं voice, active voice and passive voice, और एक और टॉपिक है जिसको हम लोग बोलते हैं नरेशन। तो ये सारे टॉपिक आपको इस चैनल के माध्यम से कवर होगा, तो इसलिए जो भी नए व्यूअर है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की वीडियो में हम लोग क्या कवर करेंगे, tense, sequence of the tense कैसे बनाना है, किस प्रकार से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप लोग टेंस हल्का फुल्का भी पढ़े हो तो चिंता नहीं करना है, क्योंकि इस वीडियो में हम ऐसे ऐसे ट्रिक लेकर आए हैं, उस ट्रिक के माध्यम से बिना जैसे तैसे टेंस भी पढ़े आप अच्छे से क्वेश्चन करके आओगे एग्जाम में, ये 100% गारंटी है। यकीन नहीं होता है तो वीडियो में खुद देख लीजिएगा। चलिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, my father filling the blanks Ranchi yesterday, यानी माई फादर रांची यस्टरडे लिखा हुआ है। अब यहाँ पर चार ऑप्शन है, come, has come, came, none of this. तो इनमें से क्या आपका ऑप्शन होगा वो कंफ्यूज हो रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे कि आखिर आंसर क्या है। जो पढ़े हो तो वो तो आंसर दे देंगे, लेकिन देखिए कंफ्यूज वाले स्टूडेंट के लिए मेरे पास दवा है। क्या करना है वो ध्यान से समझिए, ट्रिक समझिए, ट्रिक पर ही आपका आंसर बनेगा। यहाँ पर ट्रिक क्या है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यस्टरडे। यस्टरडे क्या होता है ध्यान से समझिए, तीन प्रकार का दिन होता है। एक होता है आपका टूमोरो, क्या होता है आपका टूमोरो, दूसरा होता है आपका टू डे, तीसरा होता है आपका ये यस्टरडे। ठीक है, तीन प्रकार के दिन होते हैं। तो टू डे मतलब होता है आज, जो प्रेजेंट में दिन है यानी आज।
टूमोरो का मतलब होता है जो आने वाला कल है, यानी भविष्य वाला कल। जैसे आज अगर सोमवार है तो कल क्या आएगा? मंगलवार, तो वो मंगलवार टूमोरो होगा। इसके लिए ट्रिक क्या है वो ध्यान से समझिए। टूमोरो कहने का मतलब है तुम मरो, तो किसी को अगर तुम बोलते हो कि तुम मरो तो वो कल ही ना मरेगा, यानी भविष्य में ही मरेगा। ये आपका ट्रिक है, आप इससे यूज करके चेक कर सकते हो कि टूमोरो का मतलब कौन सा कल होगा, क्योंकि स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं टूमोरो आने वाला कल है या फिर बीता हुआ कल है। तो टूमोरो कहने का मतलब है तुम मरो, तो ये आने वाला कल है, यानी भविष्य वाला कल। तो इसका मतलब टुडे आज हो गया, तो यस्टरडे कौन सा होगा कल? भूतकाल, यानी जो बीत चुका है। अगर आज सोमवार है तो कल क्या था? इतवार था, यानी इतवार यस्टरडे वाला डे के बारे में बोल रहा है। तो यानी ये पास्ट टेंस के बारे में बोल रहा है। पास्ट टेंस मतलब भूतकाल, तो भूतकाल में बताइए पास्ट टेंस में कौन से वर्ब का कौन सा रूप लगता है? तो वर्ब का दूसरा रूप लगता है, याद रखिएगा। We one आपका प्रेजेंट टेंस में लगता है, we to आपका पास्ट टेंस में लगता है। तो यहाँ पर देखिए कम क्या है? We one है, हैज़ कम तो नहीं लगेगा। केम क्या है आपका? We to है, यानी कम का पास्ट टेंस जो होता है वो होता है आपका केम। तो यहाँ पर क्या लगेगा? केम, यानी my father Ranchi yesterday came, मेरे पिता कल रांची आए थे। तो इस तरीके से सिंपल ट्रिक से आप लोग पढ़ सकते हो, हंड्रेड परसेंट आपका आंसर कभी गलत नहीं होगा। चलिए दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है? बेबीज खाली जगह व्हेन दे आर हंग्री, यानी बच्चे, व्हेन दे आर हंग्री, बच्चे भूखे हैं। यहाँ पर क्या लिखा हुआ आर, आर का मतलब क्या होता है? ये प्रेजेंट टेंस वाला आर है, यानी आर का मतलब होता है हैं, ठीक है। तो प्रेजेंट टेंस वाला जब ये सहायक क्रिया है तो यहाँ पर क्या लगेगा? और यहाँ पर देखिए ये सब्जेक्ट में क्या लिखा हुआ बेबीज, इसका मतलब प्रेजेंट टेंस में क्या होता है? We one होता है या फिर वी फाइव होता है। हम लोग अच्छी तरीके से जानते हैं we one या फिर वी फाइव यूज होता है। तो यहाँ पर we one होगा कि वी फाइव होगा? ये we one कहाँ यूज़ होता है याद रखिएगा, अगर प्रेजेंट टेंस कभी भी मिल जाए तो we one को वहाँ यूज़ करना है जहाँ आपका प्लूरल नाउन रहेगा, प्लूरल नंबर रहेगा, ठीक है। कोई भी नाउन या फिर कोई भी सब्जेक्ट अगर प्लूरल नंबर में रहे तो आप उसके आगे we one लगाइएगा। वी फाइव कहाँ यूज़ होगा? जहाँ पर सिंगुलर नंबर रहेगा। तो यहाँ पर देखिए बेबीज़ का मतलब क्या होता है? बच्चे, एक से अधिक बच्चे, प्लूरल है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या लगेगा? We one लगेगा। तो यहाँ पर इसका हिंदी अगर मैं बताना चाहूँगा तो इसका हिंदी होगा बच्चे भूखे हैं इसलिए वे सब रो रहे हैं। पर रोना का क्या होता है? क्राई होता है, क्राई मतलब रोना या फिर चिल्लाना होता है। तो यहाँ पर देखिए क्राई क्या है आपका? We one है, क्राइज या वी फाइव है, क्राइंग या we four है, क्राइड या आपका we to है। तो इसका मतलब यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर देखिए तीसरा नंबर ध्यान से समझिए, आई खाली जगह दिस वॉच लास्ट ईयर, मैंने इस घड़ी को लास्ट साल यानी पिछले वर्ष, पिछले वर्ष कहने का मतलब है पिछले साल जो बीत चुका है, तो जो बीत चुका है इसका मतलब वहां पर पास्ट टेंस यूज होगा। तो मैंने पिछले साल इस घड़ी को यहाँ पर क्या लगाना है? खरीदा। बाय मीन्स क्या होता है? खरीदा, तो यानी खरीदा था, तो खरीदा था का यानी बाय का we to लगेगा क्योंकि we to past tense होता है। तो बाय का we to क्या होता है? बाउट होता है। तो यहाँ पर क्या लगेगा?
अबाउट, याद रखिएगा। चलिए आगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या है, ही खाली जगह फॉर रांची यस्टरडे। सिंपल है, अभी मैंने आपको बताया ट्रिक क्या यूज़ करना है यस्टरडे वाला। यस्टरडे क्या है, यस्टरडे आपका बीता हुआ कल, यानी बीत चुका है वो कल। तो यहाँ पर क्या लगेगा, पास्ट टेंस वाला वर्ब लगेगा। तो यहाँ पर देखिए पास्ट टेंस वाला वर्ब क्या है, लिव, ये आपका we one है, उसके बाद ये लेफ्ट आपका we to है, तो यहाँ पर क्या लगेगा, लेफ्ट, यानी पास्ट टेंस वाला वर्ब। तो इस तरीके से बिना हिंदी अनुवाद किए आप लोग आंसर दे सकते हो, इसकी चिंता नहीं करना है। हमें इंग्लिश नहीं आता है, हमें ग्रामर नहीं आता है, तो किस प्रकार बनाएंगे। आगे क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, वाई आर यू नॉइज, यानी क्यों बच्चे शोर मचा रहे हैं। यानी अगर यहाँ पर अगर चेक करना है, अगर हिंदी आपको नहीं आता अनुवाद करना, तो यहाँ पर देखिए आर लिखा हुआ है ना, आर क्या है, कौन सा सहायक क्रिया है, तो वो है आपका प्रेजेंट टेंस का, क्योंकि आर का मतलब है होता है। है क्या होता है, है आपका प्रेजेंट टेंस में यूज होता है, था आपका पास्ट टेंस में होता है, गा आपका फ्यूचर में होता है, तो इसका मतलब है आपका प्रेजेंट टेंस में होगा। और यहाँ पर देखिए why are you, अगर हम यहाँ से वाई को हटा दे, यानी क्वेश्चन मार्क वाले डब्ल्यू एच क्वेश्चन को हटा दे, तो ये क्या हो जाएगा, you are noise, खाली जगह यहाँ रहेगा नॉइज, यानी you subject है, इसके बाद आर यानी is R M वाला ये सहायक क्रिया आ गया, तो इसके बाद कौन सा वर्ब लगता है, we four लगता है, क्योंकि ये सब्जेक्ट, क्योंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर है, subject plus is are am plus V four plus object, इसका मतलब यहाँ पर आपका वर्ब का चौथा रूप लगेगा। तो यहाँ पर वर्ब का चौथा रूप में I N G होता है, तो ये है आपका ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी why are you making noise. छठवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छठा क्वेश्चन क्या है, द गर्ल्स आर खाली जगह आ कोरस। इसका मतलब होता है, ये कोरस का मतलब होता है एक साथ गाना या फिर झुंड में गाना गाना, ठीक है, ऐसे कुछ होता है। तो यहाँ पर हम लोग समझते हैं कि एक साथ वो लोग क्या कर रहे हैं, तो द गर्ल्स आर, आर का मतलब है है, और यहाँ जस्ट सब्जेक्ट के बाद आर लगा हुआ है, इसका मतलब जब भी सब्जेक्ट के बाद आर या इज या फिर एम लगा हो तो उसके बाद तुरंत we four लगता है, क्योंकि ये आपका प्रेजेंट कंटिन्यूअस वाला स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पर क्या लगाएंगे, we four लगाएंगे। तो we four क्या है, सिंगिंग, यानी वे सब एक साथ गाना गा रहे हैं जो लड़कियां हैं। चलिए आगे यहाँ पर देखते हैं seven number question. Seven number question क्या है, लुक द सन, खाली जगह। अब इसमें ट्रिक समझिए, ध्यान से समझिए, क्योंकि इसमें पल्ले ही नहीं पड़ रहा है, प्रेजेंट है, फ्यूचर है कि क्या है। लुक, और यहाँ पर देखिए एक आपका मार्क यहाँ पर नजर आ रहा है। ऐसा मार्क जब रहता है तो उस समय क्या होता है, इंसान आश्चर्यचकित होता है। जैसे नहीं बोलते वी वोन द मैच, तो उस समय भी इस प्रकार के मार्क लगाए जाते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं एक्सक्लामेटरी सेंटेंस। तो ये कहने का मतलब है यहाँ पर आश्चर्यचकित हो रहा है, यानी सूरज को देखकर वह क्या बोल रहा है कि सूरज उग रहा है, यानी सूरज उग रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा, is rising, ठीक है। तो ये इस तरीके से भी आंसर आप लोग मार सकते हो, क्योंकि सूरज उगता है। अगर इस तरीके से कोई किसी को बोलेगा सूरज उगता है तो वो उतना आश्चर्यचकित नहीं होगा, ठीक है, बोलेगा ना। इसे सूरज की जो खूबसूरती होती है उगते समय अच्छा दिखता है, इसलिए वो आश्चर्यचकित होकर बोल रहा है कि सूरज उग रहा है, जल्दी से देखो तुम लोग भी, बहुत खूबसूरत दिख रहा है। तो इस तरीके से आप इस मार्का के अनुसार यहाँ पर ये is rising होगा। अगर ये मार्का नहीं होता तो यहाँ पर होता सन द राइजेस, ठीक है। तो इस तरीके से आंसर दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं 8 नंबर क्वेश्चन की ओर। 8 नंबर क्वेश्चन क्या है, ही खाली जगह अ लेटर यस्टरडे। अब हमको इसको सेंटेंस को पढ़ना ही नहीं है, ट्रिक क्या यूज़ करना, यस्टरडे है भैया, यस्टरडे कौन सा दिन आता है, बीता हुआ दिन यानी पास्ट टेंस। पास्ट टेंस में आपका वर्ब का दूसरा रूप लगता है, तो वर्ब का दूसरा रूप क्या होगा, राइट्स नहीं होगा, रिटर्न ये भी नहीं है, ये तीसरा है, राइट आपका ये भी वन है, तो यहाँ पर ये आपका रोट है, यही लग जाएगा यहाँ पर। 9 नंबर क्वेश्चन है, माई मदर खाली जगह food at twelfth noon yesterday, यानी दोपहर के 12 बजे। अब यहाँ पर सेंटेंस का हिंदी या फिर किस प्रकार के सेंटेंस है उससे हमको लेना देना नहीं है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ, यस्टरडे यानी बीता हुआ कल। तो बीता हुआ कल मतलब पास्ट टेंस, और पास्ट टेंस में कौन सा यूज होगा, भी टू होगा। तो यहाँ पर बताइए भी टू क्या है, आर कुकिंग ये भी नहीं है, कुकड होगा, क्या होगा, कुकड होगा। तो यहाँ पर क्या लगेगा, कुकड। यहाँ पर देखिए 10वां नंबर क्वेश्चन क्या है, ही खाली जगह इन मुंबई। तो यहाँ पर ये क्या होगा, ही मतलब यहाँ पर ये सब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट अगर सिंगुलर नंबर में हो, क्योंकि ही एक ही पर्सन है, एक ही व्यक्ति है, तो इसका मतलब ये सिंगुलर है, और सिंगुलर नंबर के साथ कौन सा वर्ब लगता है प्रेजेंट टेंस में, भी वन या भी फाइव, तो लगता है आपका भी फाइव, ये याद रखिएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, लिप्स होगा जो भी फाइव है। तो उम्मीद करते हैं ये सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। आई होप ये डिटेल से मैंने आपको समझा दिया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में भी इसके बहुत सारे क्वेश्चन है उसका भी प्रैक्टिस करेंगे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।